बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने आज जो लेक्चर पढ़ना है वो हमने कंपोजिट प्राइस index number को कंटिन्यू करना है। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने पढ़ा था कंपोजिट प्राइस index number, जिसके अंदर हमने दो मेथड समझे थे, एक अनवेटेड और दूसरा वेटेड, राइट। अनवेटेड के अंदर हमने पहले ले लिया था फिक्स्ड बेस मेथड, जो हमने समझ भी लिया था अपनी लास्ट क्लास के अंदर, जिसे हम कहते हैं एग्रीगेटिव मेथड, राइट। और दूसरा था एवरेज ऑफ Relative Method, जो दो तरीके से यूज़ हो रहा था, number one fixed base method और number two change base method, right. तो हम आज समझेंगे फिक्स्ड बेस मेथड से, और जो चेंज बेस मेथड, मेथड होगा एवरेज ऑफ रिलेटिव का, रिलेटिव का वो हम समझेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर, ओके। तो let's start the class. Using average of relative method taking base 2019। अब देखें, जब भी आपको वो बेस ईयर बताएगा तो इसका मतलब है कि वो किससे मांग रहा है, फिक्स्ड बेस मेथड से मांग रहा है। और क्या मांग रहा है, average of relative method, right. तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है 2019, 20 और 21, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे वी वन, वी टू और वी थ्री। अच्छा, वी वन मैंने इसको कंसीडर किया, वी टू इसको, वी थ्री 2021 को, राइट। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपने फॉर्मूले से। फॉर्मूला हमारे पास है P N divided by P O multiply by hundred. P N का मतलब और पी ओ का मतलब मैंने लास्ट क्लास में भी आपको समझाया था, बट मैं दोबारा से, हो सकता है कुछ नए स्टूडेंट्स हो तो उनको मैं दोबारा क्लियर कर देता हूँ। पी एन कहते हैं price of the current year, यानी करंट ईयर की प्राइस। पी ओ कहते हैं price of the base year, यानी कि बेस ईयर की प्राइस मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड फॉर्मूले का, ओके। तो सबसे पहले हमारे पास है 2019। अभी देखिए, जब 2019 हमारे पास है तो यही हमारे पास कौन सा है, करंट ईयर है। तो करंट ईयर हमारे पास है 12, बेस ईयर भी हमारे पास ऑलरेडी मेंशन है 19, तो ये भी हमने बेस रख ली, मल्टीप्लाई बाय 100, तो ये आपका आएगा 100। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट, अब आपका करंट ईयर कौन सा है, 2020 है, और 2020 की प्राइस क्या है, 13.50 डिवाइडेड बाय 12। 12 क्यों की, क्योंकि उसने बेस ईयर आपको बताया 2019 मल्टीप्लाई बाय 100, तो ये आ गया आपका 112.5। ओके, क्लियर हो गई बात। वी थ्री पे चलते हैं। वी थ्री आपकी है 15 डिवाइडेड बाय 12 मल्टीप्लाई बाय 100, तो यहाँ पे भी वही मैं आपको बात बताऊंगा, बेस ईयर आपकी ऑलरेडी 12 है, तो यहाँ पे आ गया आपका 125।
क्लियर हो गई यहाँ तक के बाद। अब हमने लेनी है नेक्स्ट। नेक्स्ट आपके है, सबसे पहले आप निकालेंगे वी वन। वी वन आपका प्राइस भी यही है, करंट ईयर भी यही है, बेस ईयर भी है, यानी कि three divided by three multiply by hundred, तो ये आपका आ जाएगा हंड्रेड। ओके, नेक्स्ट आपका आ जाएगा करंट ईयर आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी बन गया। टू थाउजेंड ट्वेंटी में थ्री पॉइंट फाइव है current price divided by base आपकी क्या हुई थ्री मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो ये आ गया one hundred sixteen point seven six six आएगा, तो सेवन ले लिया मैंने। ओके, और इसी तरह से अब ट्वेंटी वन आ गया करंट ईयर, तो करंट ईयर क्या है three point seven five divided by base year कौन सा रहेगा, हमेशा फिक्स है थ्री, तो ये आ गया आपका one hundred and twenty five. Clear हो गई बात। अब हमारे पास है लास्ट, तो four point, five point two five, no sorry पहले four point two zero current year है, बेस ईयर भी वही रहेगा। ओके, इसके बाद five point two five divided by current year divided by base year, current year twenty one का ले लिया, बेस ईयर फोर पॉइंट टू zero ले लिया, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो ये आ गया आपका वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव। इसी तरीके से last year five point two six zero, two thousand twenty one current year divide by base year, तो ये आ गया one hundred and thirty three point three three. Clear हो गई बात। यहाँ तक कि आपने तमाम कैलकुलेशन कर ली। अब इसके अंदर अक्सर एग्जामिनर क्या करता है, बोलता है इसका मीन भी निकालें। अच्छा, मीन निकालने का तरीका क्या है? मीन निकालने का तरीका यह है कि सबसे पहले आप ये, ये और ये, ये जो यानी कि आंसर्स निकल रहे हैं इनके हंड्रेड हंड्रेड हंड्रेड, आपने इन तीनों को क्या कर दिया, आपस में ऐड कर दिया। क्यों किया? क्योंकि फॉर्मूला क्या कह रहा है, summation V upon M multiply by hundred, किसके लिए, मीन के लिए, यानी सबमिशन we का total divided by M. M किस चीज़ को शो करा है, नंबर ऑफ कमोडिटीज़। कमोडिटीज़ किधर हैं, वन टू थ्री, ये तीन कमोडिटीज़ हो गई, ठीक है। तो सबमिशन we कितना है, three hundred divide by number of commodities कितनी है, थ्री, ये मैंने आपको बता दी वन टू थ्री, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड फॉर्मूले का हो गया। तो मैं यहाँ पे मीन लिख देता हूँ, इसका हो गया हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फॉर्मूला पुट करेंगे, three fifty four point two divided by three multiply by hundred, तो ये आ जाएगा वन वन एट। ये क्या निकल रहा है आपका, मीन निकल रहा है। वी वन का निकल आया, वी टू का निकल आया, और अब वी थ्री में क्या है, three eighty three Point three divided by कितने हैं number of commodities, three multiply by hundred, तो ये आ गया आपका one hundred and twenty seven point seven. ये निकल आया आपका मीन। ठीक है, ये हो गया फिक्स्ड बेस मेथड से एवरेज ऑफ रिलेटिव। अच्छा, इसमें एक जो इम्पोर्टेंट बात मैं स्टूडेंट्स के लिए बताना ज़रूरी समझूंगा, जो मुझसे बड़ा प्रैक्टिकल मैं पढ़ा रहा होता हूँ तो मुझसे प्रैक्टिकली क्वेश्चन करते हैं कि सर यहाँ पे कमोडिटीज़ दी हुए हैं, यहाँ पर एयर दिए हुए हैं। इन केस यहाँ पे नंबर ऑफ़ कमोडिटीज़ दे दी जाए और यहाँ पे एयर दे दी जाए, ठीक है, इस वाले कॉलम में ऊपर जो है क्या दे दी जाए कमोडिटीज़, और इस वाले कॉलम में क्या दे दी जाए एयर्स। ठीक है, तो फिर क्या सर यही प्रोसीजर होगा? एग्जैक्टली यही प्रोसीजर होगा, लेकिन उसका तरीका क्या, क्या, क्या होगा कि हमारे पास फिर अगर फॉर एग्जांपल यहाँ 1991 है, यहाँ 1992 है, यहाँ 1993 है, ठीक है, तो करंट ईयर आपका ये हो जाएगा, बेस ईयर ये हो जाएगा, वही प्राइस है। करंट ईयर ये होगा, बेस ईयर ये होगा, फिर करंट ईयर ये होगा, बेस ईयर ये होगा, इसी तरह से करंट ईयर ये होगा, बेस ईयर ये होगा। क्लियर हो गई बात? इसी तरीके से जितने ईयर दिए होंगे current year divide by base year, जो भी आपको बेस बताएगा। क्लियर हो गई बात? ये बात। और ये जो हमारे पास यहाँ टोटल निकल रहा है ये इस तरह से आएगा टोटल, यानी कि पहले ईयर का, दूसरे ईयर का, तीसरे ईयर को यहाँ पे आप टोटल लिखेंगे। जैसे मैंने यहाँ टोटल लिखा है ना, इसी तरह आप यहाँ टोटल लिखेंगे, पहले सन, पहले ईयर का, दूसरे का, तीसरे का। ओके, और इधर ही आप मीन निकाल लीजिएगा या नीचे निकाल लीजिएगा, जैसे आपको कंफर्टेबल हो, जैसे आपको रिलैक्स हो। समझ में आ गई बात? फिर भी कोई कन्फ्यूजन और कंसर्न हो तो मैं आपके साथ हूँ, आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching. Subscribe करना नहीं भूलिएगा। Take care, good bye.